आज हम सीखते हैं कि माई डे यानी कि पूरे दिन में हमारी कौन कौन सी एक्टिविटीज़ होती हैं जिनको हम इंग्लिश में स्मॉल सेंटेंसेस में लिख सकते हैं। सबसे पहले आई वेक अप यानी मैं जागता हूँ या जागती हूँ। आई ब्रश माई टीथ, ये क्लियर है कि मैं अपने दांतों को ब्रश करता हूँ या फिर करती हूँ। आई टेक अ शावर यानी कि मैं नहाता हूँ। आई टेक अ बाथ भी कह सकते हैं। I brush my hair, I comb my hair, दोनों में से हम कोई भी वर्ड यूज़ कर सकते हैं कि मैं अपनी कंघी करता हूँ या करती हूँ। आई गेट ड्रेस्ड यानी हम अच्छे से तैयार होते हैं। आई मेक द बेड, हम अपना बेड जहाँ सोए होते हैं उसको संभाल कर समेट कर रखते हैं। आई हैव ब्रेकफास्ट, मैं अपना ब्रेकफास्ट करता हूँ या अपना ब्रेकफास्ट करती हूँ, यानी सुबह जो नाश्ता करते हैं आई हैव ब्रेकफास्ट, उसको ऐसे लिखेंगे। आई स्टडी, फिर मैं अपनी स्टडी करता हूँ। आई हैव लंच, उसके बाद मैं अपना लंच करती हूँ या फिर करता हूँ। आई प्ले एट होम, आजकल सब घर पर हैं तो मैं घर पर ही खेलता हूँ या मैं घर पर खेलती हूँ। एट होम, घर पर। आई डू माई होमवर्क, मैं अपना होमवर्क करता हूँ, करती हूँ। लड़के होंगे तब भी यही सेंटेंस बनेंगे, लड़कियाँ होंगी तब भी यही सेंटेंस बनेंगे। I watch TV. I have dinner यानी मैं रात का खाना खाता हूँ या खाती हूँ। I help my mother in kitchen, मैं अपनी मदर की किचन में हेल्प करता हूँ। आई गो टू स्लीप, उसके बाद मैं सो जाता हूँ या फिर मैं सो जाती हूँ। ये केवल 15 सेंटेंसेस हैं हमारी Daily activities के कि माई डे, मैंने पूरे दिन में क्या किया। इसके एक्स्ट्रा भी हम कुछ सेंटेंसेस बना के नोट कर सकते हैं कि हमने क्या क्या किया। जैसे किसी से फ़ोन पर बात की तो I talk to my friends, या पेरेंट्स के साथ या ग्रैंड पेरेंट्स के साथ बात की तो I talked on phone to my grandparents. इस तरह से छोटे-छोटे सेंटेंसेस बना के हम नोट कर सकते हैं।